वेल हेलो भाई लोग, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे। तो क्रिस्टोफर नोलन की एक मूवी आने वाली है oppenheimer, जिसको लेके लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। लेकिन यहाँ पर एक क्वेश्चन ये भी निकल के आता है कि आखिर ये oppenheimer है कौन और क्यों काफ़ी ज़्यादा लोग इसे वर्ल्ड ऑफ डिस्ट्रॉयर भी बोलते हैं। तो भाई इस बंदे का इतिहास बहुत ही कॉन्ट्रोवर्शियल रहा है। आप लोगों को याद ही होगा कि जापान के हिरोशिमा नागासाकी के ऊपर एटम बॉम्ब से अटैक किया गया था, जिसमें लगभग दो लाख से भी ज़्यादा लोग मारे गए थे और उस बॉम्ब को बनाया था oppenheimer ने। ये वही बंदा है जिसने वर्ल्ड वॉर टू का पूरा रुख ही बदल के रख दिया था और दुनिया को ऐसे हथियार से रूबरू कराया था जो एक ही झटके के अंदर कई लाखों लोगों की जानें ले सकता है, the nuclear bomb. हाँ भाई लोग, ये वही बंदा है जिसने दुनिया का पहला न्यूक्लियर बॉम्ब बनाया था और उसकी जर्नी बहुत ही रोमांचक रही है। तो वो स्टार्ट करते हैं कहानी को बिगिनिंग से। बस आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखना और पसंद आया तो छोटा सा लाइक जरूर करना। तो जे रॉबर्ट oppenheimer जो अमेरिकन साइंटिस्ट है, जिन्होंने थ्योरेटिकल फिजिक्स के अंदर काफी सारी नई नई खोजें की थी, जिस वजह से उस टाइम पे बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी थे। मगर नाइनटीन थर्टी नाइन में जब वर्ल्ड वॉर टू स्टार्ट हुई तो जर्मनी में रहने वाले कुछ ज्यूज साइंटिस्ट को ऐसा लगा कि वह वो जर्मनी में सेफ नहीं है, जिस वजह से वो जर्मनी से भाग के अमेरिका आ गए। और इन्हीं साइंटिस्ट के अंदर एक बहुत ही बड़ा पॉपुलर नाम भी था अल्बर्ट आइंस्टाइन। लेकिन आइंस्टाइन जर्मनी से भाग रहे थे तो वो समझ गए थे कि जर्मनी न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने की कोशिश कर रहा है और अल्बर्ट आइंस्टाइन ने अमेरिका आते ही ये बात सिर्फ प्रेसिडेंट को बता भी दी। प्रेसिडेंट ने उस टाइम पे इसके ऊपर कोई भी रिएक्ट नहीं किया। लेकिन नाइनटीन फोर्टी वन में अमेरिका के ऊपर भी अटैक हुआ, जिसके बाद में अमेरिका भी कूद गया वर्ल्ड वॉर टू के अंदर। और उसके एक साल के बाद नाइनटीन फोर्टी टू में अमेरिका को भी रियलाइज हुआ कि वॉर में अगर जीतना है तो हमें बहुत ही पावरफुल वेपन की जरूरत पड़ेगी। इसलिए नाइनटीन फोर्टी टू के अंदर उन्होंने भी न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने की रिसर्च को स्टार्ट कर दिया, जिसके लिए उन्होंने इन्वाइट किया एक बहुत ही popular theoretical physics scientist Oppenheimer को। उन्होंने oppenheimer को सारे प्लान दिखाए कि भैया हमें फिशनेट रिएक्शन करना है, तो आप चेक कर लो कि जो इसमें न्यूट्रॉन चेंज हो रहा है वो परफेक्ट है या फिर नहीं। oppenheimer ने उस चीज को स्वीकार किया और नाइनटीन फोर्टी टू के जून के महीने में ये प्रोजेक्ट आर्मी को टेक ओवर कर दिया गया। इस प्रोजेक्ट को एकदम सीक्रेटली ऑपरेट किया जा रहा था और इसका नाम रखा गया मैनहट्टन प्रोजेक्ट, जिसके बारे में भी आप लोगों ने कभी ना कभी सुना होगा। ये प्लान बहुत ही ज्यादा सीक्रेट था, इसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते थे और इसकी लोकेशन को रखा गया न्यू मैक्सिको। और इस पूरे प्रोजेक्ट का डायरेक्टर बना गया oppenheimer को, जहां पर oppenheimer को आर्मी को भी हैंडल करना था और साइंटिस्ट को भी हैंडल करना था। और ये काम कितना ज्यादा डिफिकल्ट है आप इस चीज से अंदाजा लगाओ कि साइंटिस्ट का सिर्फ काम है रिसर्च करना और बॉम्ब को तैयार करना, जबकि आर्मी का काम था प्रोडक्शन देना पर बॉम्ब को सही जगह पर पहुंचाना। अब सुनने में तो आसान लग गया, लेकिन इन दोनों के डिसिप्लिन और रूल्स काफी ज्यादा डिफरेंट थे, तो प्रॉब्लम तो काफी ज्यादा इन कॉम्बिनेशन में हो ही रही थी। मगर oppenheimer ने इन दोनों को बड़ी मुश्किल से साथ में जोड़ते हुए अपने काम को आगे बढ़ाया। उनका गोल था एक ऐसा बॉम्ब बनाना जिसको प्लेन की मदद से किसी भी शहर के ऊपर आराम से छोड़ पाए। oppenheimer ने पूरी अपनी जान झोंक दी इस बॉम्ब को बनाने के लिए और फाइनली तीन साल के बाद उनकी मेहनत रंग भी लाई। नाइनटीन फोर्टी फाइव जुलाई सोलह को इस बॉम्ब का पहला टेस्ट किया गया और उस टेस्ट का नाम था ट्रिनिटी टेस्ट और फाइनली टेस्ट सक्सेस भी रहा, जहां पर दुनिया को अपना पहला एटॉमिक बॉम्ब मिल गया। मतलब दुनिया ना भी बोल चलूंगा, अमेरिका को अपना पहला एटॉमिक बॉम्ब मिल गया।
और इस बॉम्ब के टेस्ट के बाद में oppenheimer ने एक लाइन बोली थी, now I become the death the destroyer of the world. और इसी सेंटेंस के बोलने के बाद में काफ़ी सारे लोग oppenheimer को the destroyer of the world भी बोलते हैं, क्योंकि oppenheimer समझ चुके थे कि इस बॉम्ब से इतनी तबाही मच सकती है जितना कोई कभी अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता। और ऐसा एक्चुअली में होता भी है, क्योंकि यही अंदाज़ा जापान नहीं लगा पाता। एक्चुअली होता क्या है कि इस बॉम्ब के टेस्ट सक्सेस होने के बाद में उसी दिन सोलह जुलाई को एक पोस्ट डैम डिक्लेरेशन भेजा जाता है जापान को, जिसमें मेंशन होता है कि आप सरेंडर कर दीजिए, अदरवाइज हम आपके ऊपर एटॉमिक बॉम्ब से हमला करेंगे। आप क्योंकि उसी दिन जिस दिन टेस्ट सक्सेस हुआ ये नोटिस भेजा गया और जापान को बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि बॉम्ब एक्चुअली कितनी तबाही मचा सकता है या फिर ये बॉम्ब कितना ज़्यादा पावरफुल है, क्योंकि उससे पहले दुनिया को एटॉमिक बॉम्ब के बारे में बिल्कुल पता नहीं था। और उसी दिन क्योंकि ऑर्डर डिक्लेयर हुआ तो जापान इसके बारे में कुछ ज़्यादा खोज कर भी नहीं पाया और जापान ने ताबड़तोड़ पोस्ट डैम डिक्लेरेशन को रिजेक्ट कर दिया। और फिर अमेरिका ने छह और नौ अगस्त को हिरोशिमा नागासाकी के ऊपर एटॉमिक बॉम्ब से हमला किया, जिसको बनाया था रॉबर्ट oppenheimer ने। और इस हमले के अंदर दो लाख से भी ज़्यादा लोग मारे गए। और इस तबाही को देखने के बाद में oppenheimer वो पूरी तरीके से टूट के रह गए और वो समझ गया कि ये हथियार किसी के पास भी होना नहीं चाहिए। और छह और नौ अगस्त ये वो तारीख थे जब दुनिया ने एटम बॉम्ब की पावर को देखा और पूरी दुनिया इसके बाद में पूरी तरीके से बदल के रह गई। और फिर oppenheimer ने इस हमले के बाद में बॉम्ब बनाना भी बंद कर दिया। लेकिन इसके बाद में इस कहानी की एक्चुअल शुरुआत होती है, क्योंकि अमेरिका और सोवियत यूनियन के बीच में फिर कोल्ड वॉर स्टार्ट हो जाती है। कोल्ड वॉर मतलब वो नहीं कि हमला हो रहा है, जंगें हो रही है, मतलब आपस में इनके रिश्ते खराब होना शुरू हो जाते हैं। फिर इसके बाद में अमेरिका डिसाइड करता है नाइनटीन फोर्टी नाइन को कि वो एक हाइड्रोजन बॉम्ब बनाएंगे, जिसके लिए दोबारा वो इन्वाइट करते हैं oppenheimer को, जिसके बाद में oppenheimer इनकी रिप्लाई में ओपनली उन्हें रिजेक्ट कर देता है कि मैं आपको बॉम्ब नहीं बनाने वाला और जो बॉम्ब आप लोगों ने बनाए वो भी आप लोगों को खत्म कर देना चाहिए। मतलब प्रोटेस्ट करना शुरू कर देता है कि न्यूक्लियर बॉम्ब दुनिया को तबाह करके रख देंगे और बॉम्ब हथियार बनाने की कोई जरूरत नहीं है और बाकी सारी चीज़ें, जिससे गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। मतलब भाई तुम इस चीज़ को अच्छी तरीके से समझो कि तुम्हारे देश की सरकार है जो तुम्हारी प्रोटेक्शन के लिए एक बॉम्ब बनाना चाहती है, एक हथियार बनाना चाहती है, और तुम उसकी अगर निंदा करोगे तो सीधी सी बात है कि तुम्हें वो देशद्रोह मानेंगे ही। जो चीज़ यहाँ पर होती है oppenheimer के साथ में भी, जहाँ पर सरकार उसको देशद्रोह बताती है लेकिन पब्लिक उसके सपोर्ट में होती है। जहाँ पर नाइनटीन फिफ्टी फोर में गवर्नमेंट एक्चुअली रिसर्च कम्युनिटी बिछाती है कि भाई ये बंदा एक्चुअली देशद्रोह है या फिर नहीं, क्योंकि भाई अमेरिका के एटम बम बनाने वाला सबसे बड़ा साइंटिस्ट अगर देशद्रोह निकला तो यकीनन देश को बहुत बड़ा खतरा होगा। जहाँ पर रिसर्च में ये प्रूफ होता है कि oppenheimer के काफी सारे ऐसे दोस्त है कम्युनिस्ट पार्टी यानी सोवियत यूनियन को सपोर्ट करते हैं और oppenheimer का उनसे काफी अच्छा कनेक्शन भी है। तो oppenheimer पब्लिक लाके इस चीज को एडमिट भी करता है कि उनके काफी सारे दोस्त हैं जो कम्युनिस्ट पार्टी को सपोर्ट करते हैं, मगर वो एक सच्चे अमेरिकन, एक सच्चे देशभक्त है। और क्योंकि पब्लिक को oppenheimer का बहुत ज़्यादा सपोर्ट होता है इसलिए गवर्नमेंट उन्हें कोई सजा नहीं देती बल्कि उनकी जॉब से उन्हें निकाल देती है। मतलब जितने उनके सरकारी ओहदे होते हैं उनसे उन्हें हटा दिया जाता है। और फिर कॉन्ट्रोवर्सी के बीच में oppenheimer पब्लिक के बीच में एक हीरो बन जाते हैं और साइंटिस्ट कम्युनिटी में आज भी उन्हें एक रेवोल्यूशनरी साइंटिस्ट माना जाता है क्योंकि उन्होंने दुनिया को वो हथियार दिया जिसकी लोग सिर्फ कल्पना करते थे। और फिर नाइनटीन सिक्सटी सेवन में हैवी कैंसर की वजह से Oppenheimer की डेथ हो गई, क्योंकि भाई वो बहुत ज़्यादा स्मोक करते थे, जो आप लोगों ने ट्रेलर या मूवीज़ के पोस्टर में भी देखा होगा। तो इसी Oppenheimer की पूरी लाइफ स्टोरी के ऊपर क्रिस्टोफर नोलन मूवी बनाने वाले हैं। अब मैंने तो आपको यहाँ पर शॉर्ट में एक्सप्लेन कर दिया, लेकिन भाई Oppenheimer की लाइफ बहुत ही खतरनाक रही है, जिसको मैं यकीनन कह सकता हूँ कि क्रिस्टोफर नोलन इस तरीके से प्रेजेंट करेंगे तो हर कोई यहाँ पर लिटरली हिल ही जाएगा। तो आज भाई मूवी रिलीज हो चुकी है, मैंने सोचा आप लोगों को रिलीज से पहले इसकी स्टोरी बताना तो बनता ही है। तो भाई जाने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दो, जैसे ही Oppenheimer movie का रिव्यू आएगा सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों Oppenheimer के रिव्यू में, तब तक good bye and take care.